दोस्तों मेरी चैनल पर आपका स्वागत है अभी नंतन है शिखर और कलश सोने का है सभी देवों ने मिलकर यहां श्री गनेश जी की स्टापना की थी प्रचलित कथा नुसार अभिनंदन नाम के राजा ने इंद्रपत के लिए यग शुरू किया ये बात जब इंद्रों को पता चली तो उन्होंने यग में विगन डालने के लिए विगनासुर को आग गया दी विगनासुर सिर्फ अभिनंदन राजा के यग का नाश करके रुका नहीं उसने सभी देवों को आवभान किया देवों ने इस संकट को पार पाढ़ने के लिए शुरू विनायक की आराधना की फिर गजानन ने पाराशर रिशी के पुत्र होकर यहां आवतार लिया और विगनेश्वर का इसी जगह पर नाश किया मेरा नाम धारन करके आप यहां विराजित हो विगनेश्वर की इस प्रार्धना को भगवान श्री गणिश ने स्विकारा और यहां श्री विगनेश्वर यानि श्री विगनहर के नाम से स्थापित हो गए श्री विगनेश्वर का मंदिर पुर्वा भिमुकी है चारो और पत्थर का तठ है मंदिर में दो दीप मालाएं हैं मंदिर के नकाशी देखने लायक है इनकी सून बाया हाथ की ओर है और श्री आसन लगाए बैठे होए है तो आज की अस्ट विनाए की यात्रा में हमने सात्वे गनेश ओजर के श्री विगनेश्वर के दर्शन किये अगले भाग में हम दर्शन करेंगे अस्ट विनाए की यात्रा के आठवे और अंतिम गनेश्जी के ओजर से सित्यानवे किलोमेटर की दूरी पर स्थित है रंज झाल झाल